ये देखिए मैंने यहाँ पर 19 फंदे लिए हैं, 16 फंदे 8 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार 8-8 फंदे लिए हैं तो 16 फंदे, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए तो 17 फंदे, दो फंदे स्टिच के लिए तो 19 फंदे, नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप 8-8 के मल्टीपल से फंदे लेंगे प्लस 3 फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर जाई डालेंगे, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे उल्टे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली। ये आठ फंदों का pattern है, दो चार छः आठ। फिर से pattern को रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे। एस्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एस्टिच सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ रॉन्ग साइड। इस रॉ में सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे उल्टे बुनेंगे। एस्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक जाली वाला फंदा भी उल्टा ही, दो तीन, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, दो फंदे उल्टे, एक दो। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। फिर से pattern को रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, दो फंदे उल्टे, एक दो। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, एस्टिच उल्टा बुनेंगे। तीसरी रो है सीधी साइड है, एस्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, जाई डाली, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा। एज स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, एज स्टिच सीधा बुनेंगे। तो देखिए तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रॉ रॉन्ग साइड, फिर से सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे भी उल्टे ही बुनेंगे। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने चार फंदे उल्टे बुने, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। फिर से pattern को रिपीट करेंगे। चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच उल्टा। पांचवी रो है, सीधी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे धागा आगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा उल्टा, जाई डाली, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे धागा आगे, एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। यहाँ से यहाँ तक दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, एज स्टिच सीधा बुनेंगे।
तो देखिए पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे सीधे बुनेंगे। इस रो में जाली वाले फंदे सीधे बुनेंगे। एस स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाली वाले फंदे सीधे बुने हैं, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे उल्टे बुने, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। फिर से pattern को रिपीट करेंगे तो देखिए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, जाली वाला फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, एस स्टिच उल्टा। सातवीं रो है, सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, आगे लाएंगे धागे को, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाली डालेंगे, धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डाली, तीन फंदे उल्टे, जाली डाली, पीछे की साइड से दो फंदों का एक फंदा। फिर से pattern को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाली डालेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, जाली डालेंगे, धागा पीछे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एस सीधा बुनेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, इस रो में सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे सीधे बुनेंगे। इस रो में जाली वाले फंदे सीधे बुनेंगे। एस स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, जाली वाला फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, पांच फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर से pattern को रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, पांच फंदे सीधे, जाली वाला फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा उल्टा। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, एस स्टिच उल्टा बुनेंगे।
तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one two eight row repeat करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा pattern है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए से pattern के साथ। Till then bye bye friend.